वेलकम तो मैं चानल शहदाद हल्थ अफिर दोस्तों आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए एक अलग तरह की बाटी की रेसिपी तो दाल बाटी आज हम बनाएंगे मगर अलग तरीके से जो लोग यूपी से बिलोंग करते हैं वो देखके ही समझ गये होंगे आज मै क्या बनाने वाली हूँ तो यूपी की फेमस बनाने वाली हूँ बाटी जो हम ना ही तंदूर का यूज करेंगे ना ही अवन का यूज करेंगे ना ही हम इने कड़ाई में बेक करेंगे तो कैसे बनाएंगे ये खस्ता करारी बाटी तो बाटी के साथ हमें दाल सर्व करनी हो कटोड़ी पानी स्वाधनुसा नमक हाफ टीस्पून हल्दी और चुटकी वर हींग डाल कर इसको प्रेशर कुक करेंगे तो इसके लिए धकन लगाकर हम इसे 10 मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम पर दाल पकने तक पका लेंगे अब हम अपनी बाटी के तयारी करते हैं तो यहां हमें सौंदी बनेंगी इसमें डाल वहीं है थोड़ा सा नमक और अब आपको नमक यहीं भी थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे लिए कोई मोयन नहीं डाल रहें कुछछ नहीं रहे हैं फिर भी एक तनी खसता कुरकुरी हैसे थो यही सीक्रेट मैं आपको बताऊंगी तो तो मुलायम आटा लगाया है, मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे 10 मिनिट के लिए रेस्च दे देते हैं, तो लगबग 10 मिनिट हो चुके हैं, तो अब हमें क्या करना है, जो हमने यह आटा लगाया है, इससे हम इस तरह से बड़े बड़े गोले बनाएंगे, देखा तो यह सारे जो लोई याने की जो गोले बनाएं हमने, यह इस पानी में हमें डाल देने हैं, और इसको बॉइल करना है, कम से कम 15-20 मिनिट, तो यहां पर देखें, मीजिम फ्लेम पे मैं इसे बॉइल करियों, आप देख रहे होंगे, आटा अब पहले से आप देखें, कलर पहले से स्पॉंजी हो गया है, पक चुका है, और 15-20 मिनिट मैक्सिमम लगते हैं इसे पकने में, और वो फता चल जाएगा, आप एक चाकू डाल के देख लीजे, अगर अंदर से बिलकुल साफ आ रहा है, तो इसका मतलब अंदर से आटा पक चुका है, तो अब इसे थोड इडिशनल वे है, मैं आपको दिखाती हूँ, जो लोग बनाते हैं, उसको वो क्या करते हैं, कि आटा जब उबल जाता है, तो उसको इस तरह से मतनी या हाथ से, या कटोरी से, इस तरह से रगड रगड के बल्कुल चिकना करते हैं, तो हमें थोड़ा सा काम स्पीड में करन इस तरह से हम इसे डाल के मिक्सी में चलाएंगे, अब आप देखेंगे, जैसे जैसे हम इसको ब्लेड लगा के चला रहे हैं, तो यह आटा पहले तो कटने के बाद या आपस में एकदम बाइंड अप हो जाएगा, अच्छे से बंद जाएगा, तो यही काम आप मिक्सी में कर सकते हैं, मेरा काम दो बार में हुआ है, अगर आप सिंपल मिक्सी जार में चला रहे हैं, तो आपको हो सकता है, चार बार में करना पड़े, थोड़ा थोड़ा डालते जाएगे, और चलाते जाएगे, अब मैं खोल के आपको दिखाती हूँ, किस की कांसेस्टनसी कैसी है देखिए, अभी आपको लग रहा है न, यह बिकरा बिकरा है, लेकि जब हम इसे बाइन करेंगे, तो यह इस तरह से हो जाएगा, तो फ्रेंट्स यह पूरी तरह से हमें ठंडा नहीं करना है, यह हलका गुनगुना है, और मिक्सी में चलाया हमने तो यह थोड़ा और ठंड अब थोड़ा सा रगड़ लेंगे, थोड़ी महनत बनती है, तो देखिए, हाथों से चिकना करना है, और यह थोड़ा सा दम लगाई है, थोड़े सी आपको ताकत यहां पर लगानी पड़ेगे, और इस तरह से प्रेशर डालते हुए, हम इस तरह से एक लोई तयार करना है अब आपको जितनी बड़ी बाटी बनानी है, उतने बड़े आपको यह गोले तोड़ने है, तो यहां पर मैं थोड़ा सा मीडियम साइज ही बनाती हूँ, ना बड़ी बनाती हूँ, ना छोटी बनाती हूँ, और यह रेखिए, इस तरह से हमारे, मैंने इसके सारे लोई का तो हेना मेज़दार काम बहुत जल्दी से तयार हो जाती है बस बॉइल करने में जितना टाइम लगा हमें आटे का बस वही टाइम लगता है दोस्तों तो यहां पर देखिए मैंने गरम किया है देसी घी कढ़ाई में गरम होने रख दिया है आप चाहें तो ऐल यूज कर सकते चौपर में चौप कर लिया है और एक हरी मिर्च इन सारी चीजों को अच्छे से हम घी में बूनेंगे क्योंकि दाल का तड़का हम टमाटर का बना रहे हैं हम प्याल लसन का यूज नहीं कर रहे हैं अगर अधरक है तो आप थोड़ा सा गिस के डाल दीजे तो अब मैं डाल कि तो इस विज़े से हम घी मैंने इसमें को गोल के पानी में अडाल दिया और जब आपको लगे टमाटर भून गए है थोड़ा से घी चोड़ दे तो हमने जो अपनी दाल उबाली थी उसे इसमें डाल दिया अब हम इस पे लगाएंगे थोड़ा सा उपर से इसको और सजा जितनी आजाएं आराम से कठाई में आप उतनी डाल दिजिए ना ये खुलती है और ना ही ये बहुत जादा मतलब कैसे बताऊं जैसे आप होता है ने कि बाटी जैसे हम तंदूर में बनाते हैं या उसमें बनाते हैं अवन में बनाते हैं तो बहुत कड़क हो जाती है तो देखिए इस तरह से बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे मैंने इसको धीरे धीरे चलाते हुए अराम से तला है और एक बैच तले में फ्रेंट्स लगभग 10 मिनिट लग जाते हैं क्योंकि तेज आज पे हमें नहीं बनानी है यह और देखिए बिल्कुल गुलाबी कलर आ गया है बिल्कुल कुरकुरी तयार है हमारी बाटी तो इसे निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम बाकी के बैच अपना तयार कर लेंगे तो आये सर्फ करते हैं गर्मा गरम बाटी गर्मा गरम दाल के साथ यहां मैंने सर्फ किया है साथ में मसाला चाच जो मैंने पुदीने से तयार की है तो बेस्ट कॉमिनेशन है यह यूपी का और अलिएगड में तो बहुत ही फेमस है यह खसता दाल बाटी तो आप लोग बनाईए और देखिए कुछ अलग आजकल जैसा लॉक्डाउन पिरेड चल रहा है सब लोग खाने के लिए अलग अलग चीजे मांगते हैं तो आप तोड़के आप लोगों को दिखा देती हूँ यह देखिए बाहर से एकदम खसता है पर अंदर से देखिए बिल्कुल सॉफ्ट है बहुत ही अच्छी रखती है खाने में तो ट्राय जरूर करिए रेसिपी पसंद आया तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब कर लाओ करें